हेलो यूट्यूब फैमिली, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। तो मैंने गैस पे रख दी कढ़ाई कढ़ाई में डाल दिया है ऑयल और ये जो मिसल था, इसको मैंने रात भर भिगो करके रखा था और फिर मैंने इसको बॉईल कर लिया था। कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा जीरा डाला था और ये कटा हुआ बारीक बारीक प्याज था, लहसुन अदरक का पेस्ट भी डाला था और मैं इसको गोल्डन ब्राउन होने तक मैं इसको भून रही थी और साइड में मिस, जो मिसल था वो भी बॉईल हो रहा था तो मैंने यहाँ पे टमाटर बारीक बारीक चॉप कर लिया था और उसमें हरी मिर्च भी चॉपिंग कर ली थी। उसके बाद मैं इसमें नमक ऐड कर दूँगी और जो टमाटर का पानी है, इससे फटाफट से पानी गल जाएगा। और ये शेंगदाने और खोबरे का मैंने इसको मिक्सी में पीस लिया था, थोड़ा जाड़ा जाड़ा, एकदम बारीक नहीं। यहाँ पे कुछ गरम मसाले थे, लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर और मसाला, और ये साइड में मिसल मसाला था। तो पानी भरने के बाद मैं इसको ऐड कर लूँगी। जो यहाँ पर शेंगदाना और खोबरे का पेस्ट था, और अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। तो ठंडियों का मौसम है तो फिर फटाफट से खाने को तो क्या कहे, जो ठंडियों में मिलता है कि बस भूख लग ही जाती है। तो फटाफट से आप सब भी जाइए, मिसल पाव का मज़ा लीजिए, बनाइए, खाइए। मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं अलग से बर्तन पे बॉईल हो रहा है। मैं इसको थोड़ा सा नमक डाल करके मैं बॉईल कर ली थी और यहाँ पे अलग से छान करके निकाल ली थी मैंने। और ये जो गरम मसाले थे ये मैंने डाल दिए थे इसमें फटाफट से, जब इसमें पानी मर चुका था, देख सकते हैं आप सब। और फिर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आधा मिनट भुनने के बाद अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, आधा मिनट तक भून लेंगे। भूनने के बाद मैंने ये जो मिसल था वो मैंने ऐड कर लिया है। और जो मिसल मसाला अलग से होता है उसको भी मैंने दो बड़े चम्मच यूज़ किए हैं। और हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर हाफ टेबल स्पून और थोड़ा सा गरम मसाला और फिर मिसल मसाला अलग से। फिर ये सब डाल करके मैंने थोड़ा एक मिनट तक और थोड़ा चला लिया था। और फिर जो ये मिक्सी में जो बचा हुआ मसाला था उसमें मैंने पानी डाल करके फटाफट से डाल दिया था कढ़ाई में। झटपट बनने वाली रेसिपी है। जो इसमें मैंने पानी यूज़ किया है वो है मिसल का ही पानी, जिससे एकदम जादुई सी बनती है हमारी मिसल, एकदम टेस्टी एंड हेल्दी, बहुत ही स्वादिष्ट लाजवाब स्वाद आता है। क्योंकि पानी को पकने में लगता है टाइम, तो ये पानी गर्म रहता है तो बहुत ही जल्दी से घुल जाता है और टेस्ट अलग ही आता है। तो ये झटपट रेडी हो गया है हमारा मिसल पाव। तो मैं मिसल को निकाल ले रही हूँ। यहाँ पे डाल दूँगी कटा हुआ प्याज, कुछ फरसान और यहाँ पे नींबू रख दिया है। फटाफट से आप सब भी लाभ लीजिए, ठंडियों के मज़े लीजिए। कैसी लगती है मेरी रेसिपी को ज़रूर शेयर कीजिए। Thank you.